अच्छा, तो welcome to the session. इस सेशन में जो है ना हम, ये हमारा बेसिकली पहला इंट्रोडक्टरी लेक्चर है और यहाँ पे हम चीज़ें देखेंगे Data Science की और Digital Marketing की। अमूमन ये होता है कि आप जब मार्केट में जाते हैं तो Data Science के कोर्सेज, Data Analytics के कोर्सेज, डाटा इंजीनियरिंग के कोर्सेज, इस तरह की चीज़ों के कोर्सेज काफ़ी ज़्यादा मार्केट में आपको मिलते हैं, लेकिन उनमें से ज़्यादातर जो है वो जनरल पर्पज़ होते हैं, वो फोकस नहीं करते Digital Marketing के ऊपर। तो हमारा यहाँ पे इस कोर्स का एक मकसद तो ये है कि आपको हैंड्स ऑन ट्रेनिंग दी जाए Digital Marketing के जो Data Science के पर्सपेक्टिव से जो है ना आपको ट्रेनिंग दी जाए। यानी हम Data Science को यूज़ करेंगे और Digital Marketing के जो जो क्वेश्चंस हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं, उनको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। एक काम तो हम यहाँ पे ये करेंगे। वो क्या है सारी चीज़ें वो आपको वक्त के साथ साथ मैं बताता जाऊँगा। दूसरी बात ये है कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने ऑलरेडी जो है वो Data Science के या Data Analytics के कोर्सेज ले रखे होंगे, तो उनके लिए हो सकता है कुछ चीज़ें नई हो, कुछ चीज़ें शॉकिंग हो जो उन्होंने पहले नहीं की हुई, या उनको थोड़ी सी नई चीज़ें मिलें, तो ये भी हो सकता है कि हमारी स्पीड उनके हिसाब से थोड़ी स्लो हो या ज़रा तेज़ हो। तो मेरी ये कोशिश होती है कि मैं अपने स्टूडेंट्स को एवरेज स्पीड के साथ जो है वो साथ लेके चलूँ। आपके क्वेश्चंस जितने भी होंगे सब क्वेश्चंस के हम एज़ यूजुअल आंसर करेंगे, और इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें होंगी, किस तरह हम काम करेंगे, वो भी मैं आप लोगों के साथ अभी थोड़ी देर में शेयर करता हूँ। Just a moment, let me get started here. अच्छा, हमारा जो जितना भी सारे का सारा काम होगा, जो कुछ भी हम पढ़ेंगे पढ़ाएंगे, मैं आपको पढ़ाऊंगा, या जो भी नॉलेज शेयरिंग होगी वो गिटहब के ऊपर होगी। उसकी बुनियादी वजह यह है कि गिटहब हमारा एक किस्म का जो डेवलपर्स या साइंटिस्ट का, सोशल साइंटिस्ट का ये जो है, ये जस्ट अ सेकेंड, मुझे स्क्रीन शेयर कर,
फैसल भाई सॉरी टू इंटरप्ट यू, आपने रिकॉर्डिंग ऑन की है ना ताकि हमारे लिए रिकॉर्ड भी कर
रिकॉर्डिंग भी ऑन की है और स्क्रीन भी मैंने शेयर कर दी। आप लोगों को स्क्रीन नज़र आ रही है?
स्क्रीन नहीं नजर आ रही, स्क्रीन नहीं नजर आ रही।
अभी आ रही है?
अब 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 आने लगी है।
चलें सही है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे आपको ये पहले पहली बात ये बतानी है कि हम जितना भी काम करेंगे, जो कुछ भी शेयरिंग होगी वो सारी की सारी गिटहब के ऊपर होगी आप लोगों के साथ। और कुछ हम जो है वो one one discussion, one to one discussion में अगर कोई आपके क्वेश्चंस हैं तो वो हम फिर वो फेसबुक वगैरह पे या किसी और प्लेटफॉर्म के ऊपर उनको ले सकते हैं। लेकिन जितना भी काम होगा, जो भी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा वो गिटहब के ऊपर होंगी। उसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये होगा कि वहाँ पे ये चीज़ें ओपन पड़ी रहेंगी। आज आप देखेंगे या दस साल बाद भी देखेंगे, अगर गिटहब मौजूद है तो वहाँ पे आपको वो मिलेगा। और दूसरी बात यह है कि गिटहब के ऊपर जब आप आएंगे तो यहाँ पे ये आपको एक नई रिपॉजिटरी मिलेगी, इसका नाम है data science for digital marketers. इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, ये मैं आपको वैसे इसका जो है ना डायरेक्ट लिंक यहाँ से दे भी रहा हूँ।
मैंने चैट के अंदर इसको जो है वो पेस्ट भी कर दिया, अभी आ जाता आपके पास। तो ये वाली जो वेबसाइट है, ये वाला जो गिटहब की रिपोजिटरी है, हम जितना भी काम करेंगे, जो भी लेक्चर्स होंगे, कुछ भी होगा, वो सारे का सारा यहाँ पे शेयर होगा। यहाँ पे <clears throat> अच्छा, आप लोगों में से कुछ लोगों के पास जो है वो गिटहब का अकाउंट होगा, कुछ के साथ नहीं होगा, और उसकी वजह यह है कि आप लोगों में हो सकता है कुछ ने गिटहब के ऊपर कभी काम ना किया हो। अगर ऐसी बात है तो आपको गिटहब के ऊपर सबसे पहले जो है वो अपना अकाउंट बनाना पड़ेगा। उसकी एक वीडियो है जो मैंने बनाई हुई है, वो मैं आप लोगों के साथ जो है वो बाद में जो है वो शेयर कर देता हूँ, लेक्चर के एंड पे या थोड़ी देर बाद करूँगा। वो ऐसा अभी इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, अभी सिर्फ उसमें मैंने पूरी डिटेल बताई है कि आपने गिटहब के ऊपर साइन अप कैसे करना है। वैसे तो ईजी है इसको साइन अप करना, मतलब आप खुद भी इसको कर सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़ी सी गाइडेंस उसके अंदर दी है कि आपने किस किस जगह पे कौन सी इंफॉर्मेशन जो है वो ऐड करनी है। अच्छा, यहाँ पे अभी जो है आपको, अगर आप इस रिपोजिटरी को देखेंगे तो रिपोजिटरी के अंदर आपको कुछ चीज़ें नज़र आ रही होंगी, जैसे जो है टेबल ऑफ कंटेंट्स या इंट्रोडक्शन का जो सेक्शन है। आपने अभी ये सारी, हम सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप करेंगे। आपका कभी भी कहीं पे भी कोई क्वेश्चन होगा तो उस क्वेश्चन का आंसर दिया जाएगा। जब तक आपको चीज़ें क्लियर नहीं होंगे हम नेक्स्ट स्टेप पे नहीं जाएंगे। तो आज के सेशन में आप जो लर्न करेंगे चीज़, अगर कोई चीज़ ऐसी है जो आपको समझ नहीं आई तो आप एक दफ़ा छोड़ के दस दफ़ा भी पूछेंगे तो हम उसका जवाब देंगे, ताकि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो और हम उसके बाद आगे जो है वो मूव करें। अच्छा, अभी फॉर the time being आपने ये करना है, अभी हम जितना भी काम करेंगे, आज का जो लेक्चर है वो ऑनलाइन ही है, मतलब उसके लिए आपको किसी किस्म का कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। आपकी सिर्फ जो सिर्फ बेसिक रीडिंग है जो मैं आपको सेशन इसके अंदर बताऊंगा, और उसके बाद अगर इसकी रिकॉर्डिंग अवेलेबल होती है तो आप रिकॉर्डिंग को रिवाइज करके तो आप अपने कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो क्लियर कर सकते हैं। तो अभी अगर आपने जो लेक्चर के थोड़े से मैंने नोट्स प्रिपेयर किए हुए हैं, वो आपको यहाँ पे ये बाइंडर का जो एक सेशन है, ये जो नज़र आ रहा है, इसके साथ आगे लिखा हो रहा है लॉन्च बाइंडर, इसके ऊपर आपने हमेशा क्लिक कर लेना है लाइव के लिए। जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये थोड़ी देर के बाद जो है ये आपकी रिपोजिटरी को सेटअप करेगा। ये क्या कर रहा है, बैक एंड पे क्या हो रहा है, ये अभी आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। ये वक्त के साथ आप, आप ये सारी चीज़ें खुद कर रहे होंगे, मतलब आप अपने लोकल कंप्यूटर पे भी ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर रहे होंगे, लेकिन क्योंकि आज इंट्रोडक्टरी है तो आपको सिर्फ बुनियादी मकसद बताने का ये है कि कैसे आपने क्लिक करना और किस जगह पे क्या करना है, ठीक है। तो ये थोड़ी देर लगेगी इसको, ये रिपोजिटरी को सेटअप करता है ये। अच्छा, ये हमारी जो है रिपोजिटरी है ये यहाँ पे अब सेटअप हो गई है। ये इस तरह करके आपके सामने एक सॉफ्टवेयर खोलेगा।
इस सॉफ्टवेयर का नाम है जुपिटर लैब, ठीक है। और ये जुपिटर लैब अभी मैं ब्राउज़र के अंदर यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन नेक्स्ट सेक्शन जो हमारा होगा उसमें ये आप अपने कंप्यूटर पे खुद इंस्टॉल करके लोकल कंप्यूटर पे आप इसको जो है इस्तेमाल करेंगे। अभी फॉर द टाइम बीइंग हम इसको ऑनलाइन जो है वो यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि पहला लेक्चर है, तो अगर हम इंस्टॉलेशन की तरफ चले गए तो वो इंट्रोडक्शन रह जाएगा। तो इंट्रोडक्शन ज़्यादा ज़रूरी है और ओवरव्यू ज़्यादा ज़रूरी है, एक होलिस्टिक ओवरव्यू देना ज़्यादा ज़रूरी है, बजाय ये कि हम जो है इंस्टॉलेशन और इन चीज़ों पर भी टाइम लगाएं। जब एक दफ़ा आपको ज़रा चीज़ों को देखने की आदत पड़ जाएगी कि ये कैसे नज़र आ रही हैं, तो हम इंस्टॉलेशन जो है वो उसके बाद करेंगे। तो मोस्ट प्रॉबेबली नेक्स्ट सेशन में हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। अच्छा, यहाँ पे आपको सबसे पहले जो है ये टेबल ऑफ कंटेंट्स नज़र आ रहा है। अगर आप इसके ऊपर डबल क्लिक करें, आप चाहें तो आप इस रिपॉजिटरी को अभी ओपन भी कर सकते हैं, जैसे मैंने आपके लोगों के साथ जो है लिंक शेयर किया हुआ है। अच्छा, यहाँ पे जो है ये कोर्स के पूरे के पूरे कंटेंट आपको नजर आ रहा है, जो हमने इस कोर्स के अंदर नेक्स्ट प्रॉबेबली हमें दो दो माह लगते हैं या कितना टाइम लगता है ये अभी मैं नहीं कुछ इसके बारे में कह सकता, लेकिन ये जो सारी चीज़ें हैं हम इस कोर्स के अंदर कवर करेंगे। सबसे पहले जो चीज़ है वो आपको एक तो आज का जो लेक्चर है वो हमारा ये पहले वाले सेशन के ऊपर है जो आपको नजर आ रहा है इंट्रोडक्शन का, ठीक है। मैं कोशिश करता हूँ अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लूँ ताकि आपको ज़्यादा बेटर नज़र आए। इस सॉफ्टवेयर को जो ये नज़र आ रहा है इसको अभी हम नहीं करेंगे, ये आपको नेक्स्ट सेशन में हम करवाएंगे। अभी आप सिर्फ इस चीज़ पे फोकस करें कि ये हमारा टेबल ऑफ कंटेंट क्या है। तो टेबल ऑफ कंटेंट में जो सबसे पहले हमने करना है, आज हम सिर्फ ये इंट्रोडक्शन वाला सेशन करेंगे। इसके अंदर आपको मैं Data Science का जो कंप्लीट ओवरव्यू है वो बेसिकली देने की कोशिश करूंगा, और आपकी पोजीशन उसके ऊपर क्या है, आप क्या यहाँ से किस डायरेक्शन के अंदर जा सकते हैं, और उसके बाद हम फिर जो है वो क्वेश्चन आंसर का सेशन करेंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट सेशन होगा उसके अंदर नेक्स्ट मेरे ख्याल में हम दो के करीब दो से तीन सेशन हो सकते हैं जिसमें हम सिर्फ python आपको सिखाएंगे और वेरी बेसिक लेवल पे लेके चलेंगे, और इंस्टॉल उसको कैसे करना है, उसको सेटअप कैसे करना है, ये सारी की सारी चीज़ें। और फिर हमने Digital Marketing के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन कौन से प्लगइन्स या टूल्स जो हैं वो उसके ऊपर इंस्टॉल करने हैं, ये हम जो है वो नेक्स्ट सेक्शंस के अंदर दो से तीन सेशन हमें लग जाएंगे इसको कवर करने में। ये इसी वजह से मैंने टू टू थ्री जो है वो इसके अंदर लिखा हुआ है। अभी मुझे पता नहीं है आप लोगों की कैपेसिटी कितनी है, मैं आप लोगों के ऊपर बोझ भी नहीं डालना चाहूँगा कि यकदम ये आप करके आएँ, जितना आप कर सकते होगे उसके मुताबिक आपको साथ में ले चलूंगा। हो सकता है हम फोर सेशन पे चले जाएं, दो की बजाय हमें चार सेशन करने पड़े, तो this we will see with the passage of time आप लोगों की प्रोग्रेस कैसे होती है। इसके अलावा एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टूल है जो आजकल मार्केट में बहुत ज़्यादा यूज होता है, वो है गिट। जैसे आपने ये पूरी की पूरी रिपॉजिटरी जो है वो गिटहब के ऊपर देखी है, तो आप लोगों को गिट का इंट्रोडक्शन देंगे या गिट का ओवरव्यू देंगे, यूजर सिखाएंगे एज ए Digital Marketer. आप Digital Marketing कर रहे हैं तो आप किस किस जगह के ऊपर जो है वो गिट को यूज कर सकते हैं। आप लोगों ने में से जिन लोगों ने मेरा सेशन लिया है वेब होस्टिंग वाला, उसमें आपने देखा कि हम गिट को यूज करते हुए पूरी की पूरी वेबसाइट डिप्लॉय करते हैं और होस्टिंग करते हैं फॉर फ्री।
तो इस तरह की मजीद और बहुत सारी चीज़ें जो आप गिट के साथ कर सकते हैं, ये भी हम आपको इस जो सेशन है ना गिट फॉर Digital Marketers, इसके अंदर जो है वो बताएंगे। फिर हम जो है वो डाटा की हैंडलिंग और डाटा की हार्वेस्टिंग आपने कैसे करनी है, इसके ऊपर भी जो है वो आपको सेशन देंगे। वेब स्क्रैपिंग कैसे करनी है, ये पूरे का पूरा डाटा की प्रोसेसिंग कैसे करनी है, जिसके ऊपर आपके कुछ सेशन होंगे वो भी हम फ्यूचर में करेंगे। डाटा विजुअलाइजेशन आप लोगों में हो सकता है कुछ ने ऑलरेडी की हो, आप लोगों में जिसने एक्सेल यूज किया है, पावर पॉइंट यूज किया है, उन्होंने कुछ ना कुछ किसी जगह पे कुछ ना कुछ ग्राफ जो है वो ऑलरेडी बनाए होंगे। आपको भी ग्राफ्स बताएंगे, कुछ ऐसे ग्राफ्स बताएंगे जो आपने कभी जिंदगी में नहीं बनाए होंगे और उनकी हमें कहाँ पे जरूरत पड़ती है डाटा की एनालिसिस के अंदर। स्टोरी टेलिंग क्या होती है, स्टोरी टेलिंग के वक्त ग्राफ्स कैसे बनाते हैं और उनको इंटरप्रेट कैसे करना है, ये वाली सारी की सारी चीजें जो है हम डाटा विजुअलाइजेशन के अंदर भी आपको बताएंगे। तो कोशिश करेंगे आपको वन डी और टू डी प्लॉट्स के बारे में ज्यादा बताएं, अदरवाइज हम हो सकता है थ्री डी प्लॉट्स को भी देखें, जो कि Digital Marketing के अंदर आपको कम मिलता है, आपको डाटा बनाना पड़ता है उसके लिए, लेकिन थ्री डी प्लॉट्स भी हम फ्रॉम टाइम टू टाइम जो है Digital Marketing के अंदर यूज करते हैं। साइंटिफिक सिनेरियोज में, इंजीनियरिंग के सिनेरियोज में तो ये काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं, फोर डी फाइव डी भी यूज़ करते हैं, लेकिन Digital Marketing में हम इसको थ्री डी तक जो है वो रखेंगे। तो ये भी आपको इस सेशन के अंदर जो है वो सीखने को मिलेगा डाटा विजुअलाइजेशन के। उसके बाद हम जो है वो Machine learning की और क्लासिफिकेशन वाली साइड पे चले जाएंगे, वहां पे आपको क्लासिफिकेशन सीखने को मिलेगी, उसके डिफरेंट एल्गोरिदम्स आपको सिखाएंगे। अच्छा, इस पॉइंट तक पहुंचते पहुंचे आप लोगों को जो बेसिक python है उसकी पूरी की पूरी नो हो आ चुकी होगी। आप अपना पूरा का पूरा python का सेटअप खुद कर सकते होंगे, उसको रन कर सकते होंगे और जो ट्रबल शूटिंग होगी वो किसी हद तक आप खुद कर करने के काबिल हो चुके होंगे। तो इतनी python आपको बेसिक ही जो है वो हम यहाँ पे सिखा देंगे। इन सारी एक्सरसाइजेज के दरमियान आपको थोड़ी सी इंटरमीडिएट और एडवांस python के कॉन्सेप्ट्स भी देखने को मिलेंगे, जो आप अगर किसी जगह जॉब का इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं या किसी कोई आपका है क्लाइंट है उसके साथ बात कर रहे हैं, तो आप उससे अगर वो टर्मिनोलॉजीज में बात करेंगे तो उसको पता होगा कि आपको ये चीजें आती हैं। मतलब ये this will be a good impression from your side. आप शायद आपका एक्सपीरियंस उतना नहीं होगा, लेकिन आपको कम से कम चीजों का पता होगा, क्योंकि experience comes with the passage of time. आपको छह महीने लगते हैं, साल लगते हैं एक्सपर्ट बनने में, दैट्स अनदर स्टोरी, लेकिन आपको कम से कम चीजों के नाम आते होंगे, चीजों का पता होगा कि ये कैसे काम करती हैं। तो क्लासिफिकेशंस वगैरह के जितने एल्गोरिदम्स हैं, ये तीन चार जो हैं वो हम आपको बताएंगे। बहुत डिटेल में हम देखेंगे, ग्रास रूट लेवल पे बिल्कुल जीरो पॉइंट से हम स्टार्ट करेंगे कि न्यूरल नेटवर्क क्या होते हैं, ये कैसे काम करते हैं, सपोर्ट वेक्टर मशीन्स क्या होती हैं, ये कैसे काम करती हैं, डिसीजन ट्री कैसे काम करते हैं, नियरेस्ट नेबरहुड हम कैसे फाइंड आउट करते हैं। तो ये हम क्लासीफाई क्लासिफिकेशन के algorithm with reference to digital marketing करेंगे। तो इसके ऊपर आपको कम कंटेंट मिलता है, इंटरनेट पे बुक्स वगैरह भी कम मिलेंगी आपको जो इतनी डिटेल में आपको ये चीजें बताएंगी।
मोस्टली जो चीज़ें मैं आपको सिखा रहा हूँ वो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, इसके लिए हमारी कोई कोर्स बुक नहीं है। जो कंटेंट आपको यहाँ पे नजर आ रहा है यही इसका मटेरियल है। आप कहीं से और भी आपको मटेरियल मिलता है, मोस्ट वेलकम, आप उसको यूज करें, लेकिन मैं जो बोल रहा हूँ, जो बता रहा हूँ वो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस होगा Digital Marketing और डिजिटल बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से, जहां पे मैंने अपने टूल्स बनाए हुए हैं, अपने सॉफ्टवेयर बनाए हैं, या यहाँ पे मैंने इसको यूज किया है, वही डाटा आप लोगों के साथ लाइव डाटा शेयर करूंगा। कोई भी पुराना टेक्स्ट बुक का डाटा नहीं होगा, जो भी डाटा होगा वो मेरा अपना प्राइवेट, मेरा मतलब मेरी अपने कंपेन्स का डाटा होगा। जैसे कि अगर हम एडवर्टीजमेंट का डाटा ले रहे हैं तो जो एडवर्टीजमेंट की कंपेन्स मैंने खुद अपने ब्रांड्स के ऊपर, अमेजॉन के ऊपर चलाई हुई हैं या गूगल के ऊपर चलाई हुई हैं, फेसबुक के ऊपर चलाई हुई हैं, पिंटरेस्ट के ऊपर चलाई हुई हैं, इनकी जो एडवर्टीजमेंट की कंपेन अब मैंने अपने ब्रांड पे चलाई हुई है, वही डाटा आपके साथ शेयर किया जाएगा। ठीक है, वो यहाँ पे ना अभी आपको इस वक्त नजर नहीं आ रहा, यहाँ पे एक डाटा का फोल्डर होगा तो उसके अंदर आपको सारे का सारा डाटा भी मिलेगा उसका। आ, इसके अलावा जो है हम अमेजॉन का कुछ डाटा मजीद भी होगा, वो हम बाद में देखेंगे। अमेजॉन और गूगल से हम मजीद कौन सा डाटा लेंगे, लेकिन जितना भी डाटा होगा वो मेरा अपना, उसकी प्रोप्राइटरी जो है वो मेरे पास है, मेरा अपना डाटा प्रिपेयर किया होगा, वो आपको मिलेगा। इसके अलावा हम रिग्रेशंस के एनालिसिस कुछ होते हैं वो देखेंगे, क्लस्टरिंग के एल्गोरिदम्स जो हैं उनको देखेंगे। आपने फर्ज करें कस्टमर को, कस्टमर आ गए आपके हज़ार कस्टमर है, तो उनको ग्रुपिंग उसकी आपने कैसे करनी है, कौन सा डाटा यूज करेंगे, कैसे और किन एल्गोरिदम के साथ उनकी ग्रुपिंग करेंगे, ये भी हम देखेंगे। फिर हमारा जो जो मेरी सबसे ज़्यादा पसंदीदा चीज़ है और जिसके अंदर मेरी स्पेशलिटी सबसे ज़्यादा है, ये लास्ट दो पोर्शन है, नंबर टेन और इलेवन, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग और नेटवर्क एनालिसिस। तो नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग में आपको कंप्लीट ए टू जेड जो है वो कीवर्ड एनालिसिस जो कैसे होता है, बैक एंड पे कैसे काम कर रहा होता है, ये आपको बताने की कोशिश करूंगा। और हम इसका बेसिक डाटा लेके इसके ऊपर काम करेंगे कि आपने, जैसे आप लोगों में से आप लोगों ने ए एच एफ को यूज किया होगा, सेमरश को यूज किया होगा, तो ये सर्च वॉल्यूम कैसे फॉर एग्जांपल निकालते हैं, ठीक है। इस तरह के जो उन्होंने पैरामीटर डी आर और डी ए कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये वाला जितना काम होगा ये हम इस नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग के एल्गोरिदम्स के अंदर जो है वो करेंगे। और थोड़ा सा फीचर इंजीनियरिंग के बारे में भी आपको बताऊंगा, हम फीचर कैसे एक्सट्रैक्ट करते हैं डाटा के अंदर से, जो टेक्सचुअल फीचर्स होते हैं उनको भी देखेंगे, सेंटिमेंट एनालिसिस वगैरह, अमेजॉन के डाटा पे भी सेंटिमेंट एनालिसिस करेंगे। तो ये वाली काफ़ी चीज़ें हैं जो मतलब मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ अपने काम के लिए, आप लोगों को भी सिखाएंगे। और इसके जितने भी कोड होंगे, स्निपेट्स होंगे, वो सारे के सारे आपको इसी बुक के अंदर या इसी नोटबुक जो आपको कंटेंट मेरी जो रिपोजिटरी है इसी के अंदर सारे के सारे मिलेंगे। फिर एक और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है मार्केट के अंदर जो आ, होती है, वो होती है नेटवर्क एनालिसिस। ये आपको कम पढ़ाया जाता है पाकिस्तान में, तो खैर बहुत कम पढ़ाया जाता है स्पेशली फॉर सोशल मीडिया के लिए, लेकिन सोशल मीडिया के जो नेटवर्क्स हैं उनका एनालिसिस आपने कैसे करना है। सोशल नेटवर्क्स फॉर एग्जांपल आपने ट्विटर पे बैठे हुए हैं, ट्विटर के ऊपर आपके पास हज़ार फॉलोअर्स हैं, उनका आपने डाटा लेना है, तो आपने ये पता करना है कि जो वायरल ट्वीट्स होते हैं या वायरल वीडियोस होती हैं यूट्यूब के ऊपर वो कैसे होती हैं। एक वीडियो वायरल हुई है, वो क्यों वायरल हुई है, इसका आपको नहीं पता चलता। तो हम डाटा एनालिसिस के जरिए जो नेटवर्क एनालिसिस होते हैं उससे पता करवाते हैं, पता करने की कोशिश करते हैं। एटलीस्ट ट्विटर का डाटा मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि कैसे पता चलता है कि किस बंदे ने कि किस वजह से ये ट्विटर ट्वीट जो है वो वायरल हुई है, ठीक है। कुछ लोगों की ट्वीट्स वायरल होती हैं, वो क्यों होती हैं, इसको भी हम जो है सोशल नेटवर्क एनालिसिस के अंदर देखेंगे with the help of network analysis. इसके अलावा वेबसाइट की लिंकिंग होती है, इंटरनल लिंकिंग होती है, एक्सटर्नल लिंकिंग होती है, ये भी हम जो है इसके अंदर देखेंगे। अगर आप लोग सेमरश यूज करते हैं तो सेमरश का जो बैक लिंक का कोड है, जो बैक लिंक का एनालिसिस होता है, उसके अंदर आप जाएं तो आजकल आपको एक्सटर्नल लिंक के जो है ना वो नेटवर्क ग्राफ्स वगैरह नजर आते हैं। तो अब मार्केट में ये चीजें जो है वो पब्लिक के लिए भी आनी स्टार्ट हो गई हैं। अच्छा, ये हम देखेंगे। इसके अलावा कुछ केस स्टडीज जो है वो मैंने आप लोगों के लिए जो है वो प्रिपेयर की हैं। इसमें हम देखेंगे कि आपके पास, क्योंकि हम ज़्यादा मार्केटिंग की तरफ जा रहे हैं, वेब वेब मार्केटिंग को देख रहे होंगे, तो आपने अपनी वेबसाइट का ट्रैफिक एनालिसिस कैसे करना है with the help of different किस्म का जो डाटा होगा आपको अवेलेबल होगा, उसको कैसे करना है, ये भी हम इस कोर्स के अंदर देखेंगे। एडवर्टीजमेंट कंपेन्स को, इसमें से काफ़ी चीज़ें मैंने ऑलरेडी आपको बताई हैं। मार्केट मार्केटिंग कंपेन आपने को बनाई है तो उसको आपने आ, कैसे करना है, ऑप्टिमाइज कैसे करना है, ये कुछ चीज़ें होंगी। इसके अलावा कुछ मैंने जो है वो शॉर्ट नोट्स जो है वो लिख के आप लोगों के साथ शेयर कर देंगे मैथमेटिक्स के और स्टैटिस्टिक्स के, क्योंकि इस डिटेल में हम नहीं जा रहे होंगे तो जो मेरे पास ऑलरेडी नोट्स हैं वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो मिनिमम अमाउंट ऑफ मैथमेटिक्स और स्टैटिस्टिक्स जो आपको इस पूरे कोर्स के लिए चाहिए, क्योंकि उसके बगैर आप डाटा साइंटिस्ट नहीं बन सकते जब तक आपको कुछ खास लेवल तक का मैथमेटिक्स नहीं आएगा या स्टैटिस्टिक्स का पता नहीं होगा। आपको हाथ से साफ कर सॉल्व करने की जरूरत नहीं है क्वेश्चंस को, आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए। लेकिन इसको भी हम जो है वो कोर्स के अंदर देखेंगे। और इसके ऊपर हो सकता है मैं कोई मेकअप क्लास वगैरह ले लूँ या कुछ करूँ जिसमें आपको मैथमेटिक्स और स्टैटिस्टिक्स का जो बेसिक ओवरव्यू है वो भी दे दिया जाए। तो ये एक टोटल हमारा ना ओवरव्यू होगा कंटेंट का, कोर्स का जो कंटेंट है, इसको हम डिटेल में देखेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो ये हो सकता है हमें दो से तीन माह लगते हैं इस पूरे कोर्स के ऊपर। अभी मैं टाइम के बारे में आपको कुछ नहीं कह सकता, लेकिन जो भी होगा वो मतलब आप लोगों की स्पीड के मुताबिक जो है वो एडजस्ट किया किया जाएगा। अभी हमारे पास जो है वो मेरे ख्याल में इतने ज़्यादा स्टूडेंट नहीं होंगे, दस पंद्रह स्टूडेंट हैं या जितने भी हैं, तो कम स्टूडेंट्स का ये फ़ायदा होता है कि हम जो है ना वो इंडिविजुअल स्टूडेंट्स को ज़्यादा केटर कर सकते हैं। उनके कोई इंडिविजुअल क्वेश्चन है तो उनको भी हम देख सकते हैं और उसका अगर कोई प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो उनको वन टू वन बेसिस पे इजीली सॉल्व कर सकते हैं। बड़ी क्लासेस में प्रॉब्लम ये होता है कि फिर बच्चों जो स्टूडेंट्स हैं उनको टाइम देना ज़रा मुश्किल हो जाता है। तो ये है हमारा टेबल ऑफ कंटेंट। और इसके बाद आपने आप अच्छा ये हाइपर लिंक होंगे, आप बेशक इंट्रोडक्शन के ऊपर इधर से क्लिक कर लें तो ये आपको जो है वो इंट्रोडक्शन वाली जो नोटबुक है वो ओपन हो जाएगी। ये नोटबुक्स होती क्या है, कैसे बनते हैं, ये सारा काम आप खुद करेंगे। अभी आपने इनसे इनके जो नाम मैं ले रहा हूं इससे आपने परेशान नहीं होना, ये हम सारे का सारा काम करेंगे। यहाँ तक अगर किसी का कोई क्वेश्चन है तो बेशक मेरे से पूछ लें, अदरवाइज हम जो है वो आगे जो है ना आज का जो पहला सेशन है उसको स्टार्ट करते हैं। कोर्स कोर्स के कंटेंट के ऊपर आप में से अगर किसी का कोई क्वेश्चन है तो बेशक आप पूछ सकते हैं।
अच्छा, ये कोई क्वेश्चन आपने पूछा है, अ, अक्सा कहाँ दोबारा ओपन है या क्या रेज किया हुआ है इन्होंने? मरियम आप देख सकती हैं?
हाँ जी फैसल भाई, सिर्फ अक्सा का है, वो भी वो कह रही थी बाय मिस्टेक। अच्छा फैसल भाई, इनको अ, एक थोड़ा सा ओवरव्यू ये चाहिए था कि ये किन किन लोगों के लिए ठीक रहेगा ये सीखना, क्योंकि कुछ ऐसे भी लोग आ गए हैं जिनको आइडिया नहीं है Data Science का।
अच्छा, मैं यहाँ पे जो है ना आपको बता देता हूँ। अ, अच्छा, अब मेरे हम कुछ थोड़े ज़्यादा स्टूडेंट्स आ गए हैं। हमने अभी तक जो, अगर आप कोर्स कंटेंट को देखेंगे तो उसमें ये है कि मैंने आपको Digital Marketing भी एक बहुत बड़ी फील्ड है। अब मसला ये है कि ज़्यादातर लोग डेटा साइंटिस्ट, डेटा एनालिसिस या इस पॉइंट ऑफ व्यू से आती हैं, तो आपके लिए इसके अंदर क्या है? अगर तो आप हाली कंटेंट राइटर हैं, बिल्कुल ब्लैंक कंटेंट राइटिंग करते थे, तो उसके लिए यह है कि जब तक हम वहां तक नहीं पहुंचेंगे जो हमारा नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग का एरिया है, तो तब तक आपके लिए उसके अंदर एज सच कोई इतनी ज्यादा चीजें हैं नहीं, ठीक है। या नेटवर्क एनालिसिस की कुछ चीजें हैं, तो ये वो चीजें जो बंदे सोशल मीडिया पे काम करते हैं उनके लिए है। लेकिन बुनियादी तौर पे आपने अपने आप से एक सवाल करना है जब आप Data Science के इस कोर्स के अंदर आए हैं, आया आपको ये, वैसे हम इंट्रोडक्शन में भी इसको डिस्कस करेंगे, लेकिन थोड़ा सा मैं अभी बता देता हूं कि आया आपको मैथमेटिक्स में, स्टैटिस्टिक्स में, कंप्यूटर में या Digital Marketing में, इन चारों में से किसी के अंदर इंटरेस्ट है और कितना है। अगर आप लोगों का 50-50% भी इंटरेस्ट है तो फिर भी आप सही जगह पे आए हैं। ज्यादातर आप मार्केटिंग, Digital Marketing के किसी भी एरिया में काम कर रहे हो, आपके लिए ये यूजफुल है, क्योंकि आप एक नई स्किल लर्न कर रहे हैं। अगर तो आप में से कुछ लोगों ने एफएससी प्री मेडिकल की हुई है, पाकिस्तान में जो हम एफएससी प्री मेडिकल होती है, अगर तो आप सॉरी प्री इंजीनियरिंग की हुई है, तो उनके लिए मैथमेटिक्स का जो या ओवरऑल जो साइंटिफिक कॉन्सेप्ट्स हैं वो क्लियर होंगे। उनको मजीद उस पॉइंट ऑफ व्यू से सोचने की जरूरत नहीं है, उनको जो भी चीजें पढ़ाई थी पढ़ाई जाएंगी उनको उसके बारे में पता होगा। मैं एफएससी की बात कर रहा हूँ, बीएससी या एमएससी की बात नहीं कर रहा। जिन्होंने बीएससी के अंदर एफएससी प्री मेडिकल किया लेकिन बीएससी में थोड़ा सा मैथमेटिक्स पढ़ा है, that's even more than enough. इससे ज्यादा की आपको जरूरत नहीं है हमारे इस कोर्स के लिए। मैंने इस कोर्स को ऐसे डिजाइन किया कि आपको लेस जो है वो मैथमेटिक्स और स्टैटिस्टिक्स की जरूरत पड़े, और जो वो ज्यादा है वो हमारी जो एनालिटिकल कैपेबिलिटीज है, एल्गोरिदम्स का यूजेज है, उसके ऊपर जाए। और एल्गोरिदम्स को हम ऐसे एक्सप्लेन करेंगे कि या ऐसे बताने की कोशिश करेंगे कि वो जो ले मैन की टर्म्स होती है हम आपको उसमें जो है ना ग्रास रूट लेवल पे जाके बताएं, ना कि आपको हाई हाई एंड का जो क्लासिकल मैथमेटिकल उनकी डेरिवेशंस है वो बताएं, उसमें आपकी इंटरेस्ट नहीं है और उसका आपको फायदा भी नहीं है। तो आपने अब अपने एंड पे देखना है, आप बेशक आज का लेक्चर ले लें और उसके बाद एनालाइज कर लें कि आपको जो कंटेंट मैंने कोर्स का बताया वो आपके लिए है या नहीं है। हाँ, कोर्स के अंदर रहने से आपको ये सारी की सारी जितनी भी चीजें बताई गई हैं कोर्स के कंटेंट की, वो सारी की सारी चीजों का कम से कम ओवरव्यू लेने में आपको मदद फिर भी जरूर मिलेगी।
जो कि इट्स नॉट इनफ, क्योंकि आप अगर कोर्स के अंदर आए हैं तो कोर्स में आप लोगों की भी ऑब्लिगेशन है, मेरी एज ए टीचर ऑब्लिगेशन है और आपकी एज ए स्टूडेंट ऑब्लिगेशन है। मैं अपनी तरफ से आपको हंड्रेड परसेंट पढ़ाऊंगा, बिल्कुल सच जो कुछ है, और आपके एंड पे यह है कि आपने उसको अप्लाई करना है, इंप्लीमेंट करना है, स्लोली लर्न करना है, और एक वक्त आएगा कि पहले दिन से कोई भी एक्सपर्ट नहीं होता और आपको चीजें आ जाएंगी। तो जो आप में से कंटेंट राइटर हैं वो, क्योंकि कंटेंट राइटिंग फ्यूचर के अंदर जो है वो स्लो हो रही है, मतलब वो आपको चैट जीपीटी आ रहा है या और चीजें आ रही हैं, <coughs> सॉरी चैट जीपीटी आ रहा है या इस तरह की, आप देखें हर रोज एआई के दस नए टूल आ रहे हैं और आपको बताया जाता है कि इसके अंदर एक ट्रिलियन पैरामीटर, और भाई कौन से ट्रिलियन पैरामीटर है? अगर आप मेरा लेक्चर लेंगी, न्यूरल नेटवर्क का लेक्चर ले लेती हैं, जो कि हमने थोड़ा सा दो माह बाद या डेढ़ माह बाद आएगा हमारा, जब आप वो ले लेंगी उसके अंदर हम आपको थोड़ा सा डाटा माइनिंग के बारे में बता देंगे, या जब हम कीवर्ड या नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग का कोर्स कर लेंगे उसके बाद आपको कोई बंदा ये नहीं कि आपको ये प्रॉब्लम नहीं होगी कि वन ट्रिलियन पैरामीटर क्या होते हैं चैट जीपीटी के, चैट जीपीटी काम कैसे करता है, ये आपको नहीं प्रॉब्लम होगी। फिर ये आप सारी चीजें इसके अंदर कोर्स के अंदर ऑलरेडी लर्न कर चुके होंगे, कम से कम उसका जो बेसिक वर्जन है वो आपको पता होगा कि साइंस काम कैसे करती है इस पूरे प्रोसेस की। तो इवन आप सिर्फ ये ही लर्न कर लें तो आपको कम से कम ये एक जो है मार्केट में एडवांटेज होगा in comparison to the other content writers जो सिर्फ सादा कंटेंट राइटिंग कर रहे थे। कम से कम आपको एडवांटेज होगा कि आपने अगर एक सेंटेंस लिखा तो आपको यह पता होगा कि आपके मुकाबले में जो कंप्यूटर ने सेंटेंस लिखा है, चैट जीपीटी ने लिखा है, वो किस कैसे लिखा गया है, उसने कौन सा एल्गोरिदम कहां पे कैसे लगाया है और आपने कैसे लगाया है उसको। या किसी जगह पे आप जो है वो क्विल बोर्ड को यूज करते हैं और आप समराइज का बटन क्लिक करते हैं तो समराइज कैसे हो रहा है, हम इस कोर्स के अंदर समराइजेशन का अपना एल्गोरिदम लिखने की कोशिश करेंगे। तो आप कंटेंट लेंगे, उस समराइज का कोड आपको दिया जाएगा स्निपेट, उसके जरिए आपको पहले थ्योरी भी बताई जाएगी और फिर आप जब उसको एग्जीक्यूट करेंगे तो कंटेंट आपका खुद आपके सामने समराइज भी होगा, जैसे क्विल बोर्ड करता है या चैट जीपीटी ओपन एआई का जो टूल है वो करते हैं या और भी टूल्स करते हैं इस तरह। तो ये जो चीजें हैं, अगर आप एज ए कंटेंट राइटर भी आ रहे हैं तो there is a lot of thing, it's there is too much information for you as well. तो हाली आपके लिए नहीं है, या जो बंदे पीपीसी का काम करते हैं उनके लिए, जो अपना अमेज़न का बिजनेस रन कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल प्राइवेट लेबल का काम कर रहे हैं, होलसेल का काम कर रहे हैं, जितने भी ये बंदे हैं, ये जो भी इस पूरी Digital Marketing डिजिटल बिजनेस के अंदर आते हैं, उन सब के लिए जो है वो हेल्पफुल है। कोई ये नहीं है कि कोई डिसएडवांटेज होगा इसके अंदर आपको करने का, लेकिन यह है कि आपको मेहनत करनी पड़ेगी, शुरू से मेहनत करनी पड़ेगी। हम अपनी तरफ से पूरा करेंगे ईमानदारी के साथ, जो एज ए बहसियत टीचर हमारी जिम्मेदारी है वो तो हम पूरी करेंगे, एज ए स्टूडेंट आपकी भी कुछ ऑब्लिगेशंस हैं वो आप लोगों ने पूरी करनी है। अच्छा, एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, ये शायद हमारे मेरी जो है अभी तक लेक्चर्स में आप लोगों को नहीं बताया गया होगा।
मैं बुनियादी तौर पे जो है यूनिवर्सिटी का लेक्चरार हूँ या प्रोफेसर रहा हूँ। अभी आजकल मैं ज़्यादातर मार्केटिंग और दूसरी इंडस्ट्री के अंदर काम करता हूँ। पहले मैं यूनिवर्सिटी के अंदर जो है वो पढ़ाया करता था। पाकिस्तान में मैंने कायद आज़म यूनिवर्सिटी में भी कुछ लेक्चर्स पढ़ाए हैं और इसके अलावा जर्मन यूनिवर्सिटी में, ऑस्ट्रियन यूनिवर्सिटीज़ में और वर्ल्ड वाइड भी बहुत सारी जगहों पे मैंने जो है लेक्चर्स दिए हैं, पढ़ाया है। तो मेरा एक ओवरऑल वर्ल्ड वाइड एक्सपीरियंस है डिफरेंट किस्म के स्टूडेंट्स को पढ़ाने का। आजकल मैं जो ज़्यादातर काम करता हूँ वो Data Science के ऊपर, Machine learning के ऊपर, एआई के ऊपर काम करते हैं और हम हार्डवेयर लेवल पे प्रोग्रामिंग कर रहे होते हैं। मतलब खाली सॉफ्टवेयर नहीं है जैसे चैट बोर्ड वगैरह आप लिखते हैं, हम ऐसा नहीं करते, हम हार्डवेयर ऑप्टिमाइज जो है वो डिवाइसेस के ऊपर काम कर रहे होते हैं। तो ये मेरा एक छोटा सा बैकग्राउंड है कि मैं कहाँ से आया हूँ और मैं क्या क्या चीज़ें पढ़ाता हूँ। और और ये जो चीज़ें आपको अभी पढ़ाई जा रही हैं ये सदका जारिया के तौर पर पढ़ाई जा रही हैं, क्योंकि इसका मुझे तो आप लोगों की तरफ से तो कोई फाइनेंशियल बेनिफिट या किसी किस्म का कोई नहीं है, लेकिन आप एक अच्छे स्टूडेंट के तौर पे जो आपको पढ़ाया जा रहा है आप भी उसको लर्न करें। क्वेश्चन आते हैं, एक क्वेश्चन की बजाय हज़ार क्वेश्चन भी आते हैं, आप पूछें, जब तक आपके कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर होते आप आगे जाएं। तो मुझे बड़ी खुशी होगी कि आप लोगों के अंदर से कोई दो चार पांच स्टूडेंट भी अगर अच्छे निकल आएँ जो कि एक अच्छे डाटा साइंटिस्ट बन सकते हैं, या कम अज़ कम उनको रोशनी मिल जाए, वो अपना पाथ फाइंड आउट कर लें, तो this is more than enough for me. मेरे लिए इससे ज़्यादा और खुशी की कोई बात नहीं होगी कि आप लोग आप, और आप अपने पैसे अर्न कर सकें उसके ज़रिए। मार्केट में आगे Data Science की या Data Science से रिलेटेड जो परमानेंट जॉब्स होती हैं पाकिस्तानी मार्केट के अंदर या पाकिस्तानी कॉर्पोरेट सेक्टर के अंदर या वर्ल्ड वाइड कहीं पे भी आप जाएं तो आप उसी लेवल पे बैठे हो जैसे एक जर्मन स्टूडेंट बैठा है या अमेरिकन स्टूडेंट बैठा है। आप मेहनत करें और जाएं वहाँ पे लेवल पे। बाकी सारी डिग्रियां आजकल इतनी ज़्यादा मैटर नहीं करती, आपकी स्किल सेट मैटर करती है, तो स्किल अपनी आप इंप्रूव करें, ठीक है। चले सही हो गया। ये हमारा था, इसके ऊपर ओवरव्यू था कि ये किसके लिए, ये बेसिकली सब के लिए है। इसके अलावा किसी ने और भी क्वेश्चन एक इधर पूछा था, हाँ ये वो राइटर्स के लिए, तो राइटर वाला क्वेश्चन का मैंने आंसर आप लोगों को कर दिया है, ठीक हो गया। <clears throat> अच्छा एक चीज ये, जी बोले
अस्सलाम सर। अ, सर हमारी क्लास डेली बेसिस पे इसी टाइमिंग पे होगी या फिर अ, बीच में गैप आएगा? मैं काइंडली ये कंफर्म कर दीजिएगा।
जी, ये अच्छा ये जो है ना डेली बेसिस पे तो नहीं हो सकती, इतना टाइम नहीं होता मेरे पास। आ, हम मैक्सिमम इसको हफ्ते में एक या दो दिन कर सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं कर सकते क्योंकि मेरे पास भी टाइम की लिमिटेशन है और लेक्चर देने का प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो है वो टाइम की लिमिटेशन आती है इसके अंदर। जैसे कि अभी आप लोगों के साथ मैंने आपको बता देता हूँ, तो हम मैं आठ पंद्रह पे यहाँ पे आया हूँ, जर्मनी में मैं बैठा हुआ हूँ, तो जर्मन टाइम के मुताबिक आठ पंद्रह पे आया हूँ और आठ बज के सात मिनट पे हमारी अफ्तारी होती है, तो मैं तो उसके फ़ौरन बाद यहाँ पे आ गया हूँ। तो ये आगे वाले आने वाले दिनों में रमज़ान के अंदर तो मज़ीद टफ हो जाएगा मेरे लिए ना आठ पंद्रह पे करना। तो हम इसको यहाँ आप लोगों के पास सवा ग्यारह का टाइम है तो हम साढ़े ग्यारह बजे के करीब सेशन को करेंगे, लेकिन रोज़ ये सेशन नहीं होगा तो शायद हम हफ्ते में सिर्फ इसको दो दफ़ा करेंगे। एक मुझे सेकंड डे है वो अभी निकालना पड़ेगा, शायद हम वेडनेसडे को करेंगे या ट्यूसडे को करेंगे। ये आप लोग अपने एंड पे भी देख लें, आप लोगों के ख्याल में कौन सा दिन जो है वो ज़्यादा बेटर रहेगा।
जिस दिन ज़्यादा स्टूडेंट अवेलेबल होंगे या मुमकिन होगा मैं उसी दिन जो है ना हम इसको आ, जी जी हम आपको उसी दो दिन में, दो दिन के अंदर बता देंगे, क्योंकि आप लोगों ने इसकी प्रैक्टिस भी करनी है, तो हम इसको डेली तौर पे नहीं कर सकते। ये हैंड्स ऑन है, आप लोगों को मैं बता दूंगा कि आपने काम कैसे करना है और आपने उसको करना है। नहीं होगा, कोई प्रॉब्लम आएगी तो क्वेश्चन करें, क्वेश्चंस और क्वेश्चन के आंसर के लिए हम जो है वो बैठे होंगे। मैं कोशिश करूंगा कि मैं मैं असल में फेसबुक इतना ज़्यादा ज़रूर नहीं करता, लेकिन जो है इंशाल्लाह जो है वो कोशिश करूंगा कि मैं from time to time Facebook का जो ग्रुप है वो देख लूं, या कम से कम मरियम उसके बारे में जो है वो मुझे इन्फॉर्म कर दें, तो हम उसको भी थोड़ा सा देख सकते हैं। ठीक है, हाँ वो आप देख लेते हैं। वैसे ये कि जिन्होंने ऊपर लिखा ना जुम्मे की और इतवार की, ये मुझे भी काफ़ी ज़्यादा जो है वो लगा है, इंटरेस्टिंग लगा है, फ्राइडे और सैटरडे का जो उन्होंने लिखा है। तो अभी तो खैर आज तो हमारे पास हफ्ते का दिन है, तो आज तो हम इसी दिन करते हैं, और नेक्स्ट सेशन जो है वो मेरा ख्याल है हम अ, अभी जो है वो फ्राइडे को या वेडनेसडे या फ्राइडे, इन दोनों में से किसी एक दिन को रखना होगा। तो ज़्यादातर जो स्टूडेंट है आप बेशक चैट के अंदर टाइप करके बता दें कौन सा दिन आप लोगों के लिए ज़्यादा फिजिबल लग रहा है आपको, जिस दिन ज़्यादा बच्चे जो हैं वो स्टूडेंट्स जो हैं वो अवेलेबल होंगे। ठीक है, ये हीरा मलक भी कह रही हैं फ्राइडे और संडे का, ये मुझे भी ठीक लग रहा है। मैं अपने तौर पे भी देखूँ तो ये मुझे कुछ ज़्यादा फिजिबल लगता है। अच्छा जी, ट्रू वर्ल्ड वाली वेडनेसडे और सैटरडे को है, सही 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 सही, ठीक ठीक ठीक। अच्छा, ये ट्रू वर्ल्ड जो है इनका जो है वो पॉइंट तो ठीक है कि आपको तीन दिन का काम करने का जो गैप है वो मिल जाएगा, जो कि नॉर्मली आपको नहीं मिलता। लेकिन दूसरी तरफ से हमने ये भी देखना है कि आप में से बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो जॉब कर रहे होंगे, कुछ स्टूडेंट्स होंगे, कुछ जॉब कर रहे होंगे, तो आपका जो अगर सेशन हम लेट कर रहे हैं, रमज़ान में तो लेट होगा, आम दिनों में हम इसको पहले भी कर सकते हैं। मतलब जब पाकिस्तान में आठ बजे होंगे शाम के, हम उस वक्त भी हम इस सेशन को कर सकते हैं। चलें सही है, जो मैं जो ना बाद में जो आप ये कमेंट टाइप कर रहे हैं आप टाइप कर दें, इसका एनालिसिस करके मैं एक जो है ना वो फाइनल स्केड्यूल बना लूंगा जो मैक्सिमम स्टूडेंट्स को सूट करता हो। अच्छा उस अच्छा मज़े की बात आपको मैं ये बता देता हूँ, ये जो हम स्केड्यूल बनाएंगे ये भी Data Science का क्वेश्चन है।
कि किन स्टूडेंट, कौन सा टाइम है जो कि ज़्यादा स्टूडेंट्स को सूट करता है जब आप अपॉइंटमेंट सिस्टम डिज़ाइन कर रहे होते हैं, तो ये भी एक Data Science का क्वेश्चन है, ठीक है। तो आपको जैसे आप डेट शीट देखते हैं, एग्जाम की डेट शीट देखते हैं, ये भी Data Science का क्वेश्चन है कि आपने अपनी डेट शीट ऐसे डिज़ाइन करनी है कि किसी एक स्टूडेंट का दूसरे स्टूडेंट के साथ कंफ्लिक्ट ना आए एग्जाम देते हुए। यानी क्योंकि अब आजकल यूनिवर्सिटीज़ में सेमेस्टर सिस्टम होता है, तो वो बंदे जो हैं, एक ही स्टूडेंट जो है वो पांच स्टूडेंट जो है वो पांच डिफरेंट कोर्सेज में एनरोल होते हैं, हर एक का अपना अपना होता है। तो हम जब इसको डिज़ाइन कर रहे होते हैं ना तो इसका कंफ्लिक्ट रेजोल्यूशन के लिए, तो वहाँ पे भी ये Data Science का एक बेहतरीन क्वेश्चन बनता है। वहाँ पे हम सेट थ्योरी जो है वो यूज़ करते हैं। किसी ज़माने में मैंने ये की है तो इस वजह से मेरे जहन में ये फ़ौरन आ गया। बहरहाल एनीवेज ये हम जो है वो करेंगे। चले हम इसको देख लेते हैं। आ, मैं आपको जो है वो फाइनल जो है वो टाइम जो है ग्रुप के अंदर पोस्ट कर दूंगा कौन से दिन है, ठीक है। तो हम आज का जो सेशन है उसको क्विकली स्टार्ट करते हैं ताकि उसके ऊपर आपके जो क्वेश्चंस होंगे हम उनके ऊपर जो है वो दोबारा जाएं। अच्छा, तो अभी हम आए हैं, मैं थोड़ा सा मजीद इसको जूम करता हूँ और इसको मैं यहाँ से ऐसे कर देता हूँ ताकि आपको ज़्यादा नजर आए। आ, आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही है? कुछ क्वेश्चन मेरे ख्याल में मेरी तरफ जो है ना सर्वर का मसला है। मरियम आप देख लीजिएगा, आपको आवाज़ आ रही है मेरी?
यस सर, आपकी वॉइस क्लियर है।
जी फैसल भाई, आवाज आवाज आ रही है आपकी।
ठीक है, चलें जी, सही है। ठीक है, दोबारा आया। अच्छा, अब हम जब Data Science की बात करते हैं तो Data Science से पहले मैं आपको थोड़ा सा हिस्टोरी, अच्छा मेरी जो आदत है वो टीचिंग करने की वो है थोड़ी सी स्टोरी टेलिंग के टाइप टाइप की। तो अगर मैं कहीं पे कोई कहानी सुनाने बैठ जाऊं तो आप उसको काइंडली बर्दाश्त कीजिएगा। उसका बुनियादी मकसद आपको सिखाना है, ना कि कहानी सुनाना है, ठीक है। तो उसकी बुनियादी वजह यह है कि आप, अच्छा ये मैं आपको साइड नोट के तौर पे बता देता हूँ, जब आप अपने क्लाइंट के साथ भी बात कर रहे होंगे या कुछ भी होगा, जो स्टोरीज होती हैं उनमें इमोशंस होते हैं और वो जो है वो ज़्यादा इम्पैक्ट करती हैं बजाय ये कि आप एक फ्लैट किस्म की जो स्लाइड है वो बना के ले जाएं क्लाइंट के पास, ठीक है। आप पुराने testament, old testament, new testament, Bible, Quran, किसी किस्म की भी पुरानी किताबों को जितनी भी मुकद्दस किताबें हैं वो भी देखेंगे तो उनमें भी जो नरेटिव है वो कहानी की तरह का होता है। तो स्टोरी टेलिंग इस वजह से जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है एंगेजमेंट के लिए। एक तो मैं ये काम करता हूँ। दूसरा बात यह है कि जब आपको चीज़ बताई जा रही होती है तो उसमें जब स्टोरी हो रही होती है तो फिर काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो है उसके साथ साथ आपको मिलती हैं। एक मिनट से बार बार मुझे डिसमिस का कनेक्शन आ रहा है, इसको एक दफ़ा देख लूँ कि क्या मसला क्या है इसका।
अच्छा, तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो हमारे पास है बेसिकली जो, एक मिनट, हम क्योंकि बाइंडर को यूज़ कर रहे हैं, मैं एक काम करता हूँ, मैं दूसरा खोल लेता हूँ, जस्ट अ सेकेंड। अच्छा, आप में से जो लोग ऑलरेडी जिनके पास गिटहब का अकाउंट है, अगर आप इस रिपोजिटरी के ऊपर आ रहे हैं, ये वाली जो रिपोजिटरी है, तो यहाँ पे जाके आप इसको ऐसा करें, आप फोर्क पे क्लिक करके इसको फोर्क कर लें अपने पास। मैं आप लोगों को करके दिखा देता हूँ। फोर्क करने से ये होगा, आपको मैं एक एग्जांपल देता हूँ इसकी, क्रिएट फोर्क कर लें तो ये अब आपके पास आपकी अपनी कॉपी आ जाएगी। उसका ये होगा कि नेक्स्ट टाइम मैं जैसे ही अपनी आ, मेरे वाली कॉपी अपडेट होगी तो आप भी इसको यूज करेंगे। आ, एक मिनट आपको दिखाता हूँ। ये अब मेरी कॉपी है, ये सर्प विंग जो हमारा ओरिजिनल कॉपी है उसकी वो वाली कॉपी नहीं है। ये अब आप इस तरह आप अपने पास अपनी लोकल कॉपी जो है वो क्रिएट कर सकते हैं और यहाँ से आप अपना जो भी काम करेंगे वो आपका अपना होगा, वो मेरी वाली जो कॉपी है उसको जो है वो डील नहीं करेगा। और फ्यूचर में जब भी मैं कोई हर दफ़ा जब नया लेक्चर आएगा मेरा, तो यहाँ पे ये जो सिंक फोर का बटन आ रहा है ये आपको बताएगा कि आपकी कॉपी ओल्ड हो चुकी है। सिंक फोर पे क्लिक करेंगे तो आपकी कॉपी ऑटोमेटिकली मेरी कॉपी के मुताबिक अपडेट हो जाएगी। तो this is very easy way of synchronizing notebooks and content between two repositories, या फोर के अंदर हम इसको कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे क्लिक करके फिर फ्यूचर में जब नेक्स्ट सेशन होगा तो आप फोर्क को सिंक्रोनाइज कर सकते हैं। फोर्क होते क्या है, क्यों बनाए जाते हैं, किस तरह काम करते हैं, ये हम गिट वाले सेशन में देखेंगे जब हम गिट फॉर Digital Marketers देख रहे होंगे। अभी फॉर the time being आप सिर्फ ये ज़हन में रखें कि आपने इधर जाना है, फोर्क के ऊपर क्लिक करना और इसका फोर्क क्रिएट कर लेना। ठीक है जी। अब हम जाते हैं यहाँ पे। अच्छा, मैंने इससे पहले जो है ना यहाँ पे बाइंडर पे क्लिक करके इसको ओपन किया था। अगर आप इसको नहीं भी करना चाहते तो आप यहाँ पे डायरेक्ट इसके ऊपर क्लिक करेंगे ना तो जो गिटहब है वो इसको वैसे भी जो है ना आपको दिखा देगा। तो वो उधर भी आप देख सकते हैं और इधर भी आप देख सकते हैं। दोनों में बुनियादी फर्क ये है, वहां पे हमारे पास कोई सर्वर का कनेक्शन का कोई एरर आ रहा है तो that's no problem. अच्छा, बुनियादी फर्क दोनों में ये है कि ये आपके पास एक एच टी एम एल के फॉर्मेट में है और जो आपको यहाँ पे चीज़ नज़र आ रही है ये आपको एक सॉफ्टवेयर है उसका नाम होता है जुपिटर लैब, ये आपको उसके अंदर नजर आ रही है, तो एज ए नोटबुक नजर आ रही है। दोनों में थोड़ा सा फर्क है। ये होते क्या है, नोटबुक्स होती क्या है, ये हम नेक्स्ट लेक्चर जो हमारा आ रहा है ना, नेक्स्ट वीक जो हमारा होगा, जब हम python और प्रोग्रामिंग वाली साइड पे इसको थोड़ा सा देखेंगे तो तब मैं आपको इसको पूरी डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा कि ये जुपिटर लैब क्या है या जुपिटर क्या होता है, ये सारी चीजें वहां पे आएंगी। ठीक है।
अच्छा, तो हमारा जो आज का बुनियादी क्वेश्चन है वो ये है कि असल में Data Science है क्या। हर तरफ आप जाते हैं डाटा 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 की भरमार हुई हुई है, डाटा है क्या? आप कुछ भी करते हैं डाटा। तो बुनियादी तौर पे जब आप अपने इर्द गिर्द अगर देखें, आपको किसी जगह पे कोई करेक्टर लिखा नजर आ रहा है, ठीक है, ए लिखा हुआ है, बी लिखा हुआ है, सी लिखा हुआ है, ये भी एक डाटा है, ठीक है। इसी तरह आपके इर्द गिर्द कोई सिंबल नजर आ गया, आपको सिंबल फर्ज करें आपको कोई लोगो नजर आ गया है, वो भी डाटा है। अच्छा, डाटा जो है वो क्वांटिटीज की फॉर्मेट में भी होता है कि आज बड़ी गर्मी है, आज बारह डिग्री है या थर्टी टू डिग्री है, तो ये जो क्वांटिटीज हैं ये भी डाटा है। इसी तरह आप में से किसी बच, कोई साउंड आपने सुनी है, आपने रेल की विसल सुनी है, वो भी डाटा है, यानी विसल की फॉर्मेट में भी आपके पास जो है वो डाटा आ रहा है। तो डाटा जो है वो आपके इर्द गिर्द हर जगह पे मौजूद है, ये डाटा है। लेकिन ये डाटा कब से मौजूद है? डाटा तब से मौजूद है जब से ये बनी नो इंसान दुनिया में आया है और मौजूद है। आज से दस हजार साल पहले भी डाटा मौजूद होता था। उसकी बुनियादी वजह यह है, आपसे दस हजार साल पहले भी चले जाएं, जो बंदे केव के अंदर रहते थे, केवमैन पीरियड जो होता था, उसके अंदर भी आप देखें उन्होंने दीवारें, दीवारों के ऊपर तस्वीरें बनाई होती थी, वो जो तस्वीरें हैं, जो पेंटिंग्स हैं, वो भी डाटा है। तो इसका मतलब है कि जो डाटा है वो बुनियादी तौर पे आपकी कम्युनिकेशन के जरिए जो है वो जनरेट हो सकता है। जब आपने दूसरे बंदे के साथ कम्युनिकेट करना है, वहां पे भी आपके पास डाटा आएगा। It could be in the form of images. या जब केवमैन था तो उसने भी दूसरे बंदे से बात करने के लिए साउंड का सहारा लिया, उसने अजीबोगरीब चीखें वगैरह निकाली होंगी, कुछ ना कुछ किया होगा दूसरे बंदे से कम्युनिकेट करने के लिए। जैसे आप टार्जन की मूवी में देखते हैं तो वो जानवरों के साथ बात कर सकता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब वो बात कर रहा है तो वो उनकी तरह की आवाज कर रहा है, या कुछ लोग अंबिया इकराम ऐसे थे जो जानवरों की बातें समझ सकते थे। तो जब हम इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो इसका मतलब ये है कि जो ये जो आवाज का डाटा है ये भी बहुत पुराना है, जब से ये दुनिया मौजूद है तब से ये चल रहा है, ठीक है। इमेजेस का डाटा भी तब से चल रहा है। आज से आप चले जाएं पांच हजार साल पहले चले जाएंगे, इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर चले जाएंगे, वहां पे भी उन्होंने खिलौने बनाए हुए थे बच्चों के, उनके ऊपर उनकी मोहरें होती थी, ठीक है। तो ये सारी की सारी जो मोहर है, जो स्टैंप होती है, वो भी डाटा है। आप जहां पे भी जिस जगह पे भी देखेंगे डाटा नजर आ रहा होगा। अच्छा, आज के मौजूदा दौर में जब मिडल एजेस के अंदर पंद्रहवीं सेंचुरी के अंदर लोगों ने प्रिंटिंग प्रेस बना लिया, जब प्रिंटिंग प्रेस बनाया तो डाटा की डिसेमिनेशन जो है वो, कम्युनिकेशन जो है वो हाथ से लिखने की बजाय जो है वो ज्यादा आसान होगी, लेकिन डाटा फिर भी वही था, इमेजेस की फॉर्म में था डाटा या करेक्टर्स की फॉर्म में था डाटा, या लोग बोल के आपस में एक दूसरे के साथ बात करते थे। अच्छा, कुछ लोग जो होते हैं वो इशारों की जुबान में आपस में बात करते हैं, तो ये इशारों की जुबान में बात करना भी डाटा है।
तो आप किसी दूसरे बंदे को कुछ करता देख रहे हैं तो वो जो जैसी हरकतें कर रहा है वो भी डाटा है, क्योंकि आपके ब्रेन ने उसको ट्रांसमिट करके आपको रिसीव करके परसीव करके किसी जगह पे देखा कि ये दाएं बाएं कर रहा है, ऊपर नीचे हो रहा है, या डांस कर रहा है, या ये जुगनी गा रहा है, कुछ भी कर रहा है, तो this is all data. Data is everywhere. तो जो मौजूदा सिस्टम है, जो आजकल हम इतनी ज्यादा तरक्की करके 21वीं सदी में पहुंचे हैं, यहाँ पे जो डाटा हमारे पास वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स की फॉर्म में है, जो डाटा एक जगह से दूसरी जगह से ट्रांसफर हो रहा है। जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो ये बिट्स की फॉर्मेट में डाटा जो है वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर हो रहा है। किसी जगह पे बिट वन जीरो लिखी हुई है या जीरो वन लिखा हुआ है, इसके अलावा कुछ नहीं लिखा हुआ, तो ये भी डाटा है। तो data is everywhere, everything in this world is represented as a data, ठीक है। अच्छा, अब जब डाटा आपके पास आ रहा है, जैसे आप ग्रुप इधर देखें, आप स्क्रीन के ऊपर अगर आप देखें तो यहाँ पे इंट्रोडक्शन लिखा हुआ है। इंट्रोडक्शन का जो जो टेक्स्ट है ये भी डाटा है, इमेजेस का डाटा आ गया, ऑडियो की फॉर्मेट में आपके पास पॉडकास्ट आप सुन रहे हैं वो भी डाटा है, ठीक है। <clears throat> आप पहले किसी जमाने में जो है वो केस्टें होती थी, वो भी डाटा है। अब केस्टें जो है वो डाटा है, लेकिन उसका स्टोरेज मीडियम जो है वो कुछ और है, मैग्नेटिक डिवाइसेस है, मैग्नेटिक स्ट्रिप्स हैं। आज के दौर में वो हम डिजिटल फॉर्मेट में उसको सेव कर रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो डाटा है, डाटे की डाटा वही है जो आज से दस हजार साल पहले होता था। एंथ्रोपोजेनिक ईरा को स्टार्ट हुए दस हजार साल हो चुके हैं। उन दस हजार सालों में डाटा हमारे पास फिर भी मौजूद रहा है, चाहे उससे पहले चिड़ियों परिंदों की आवाज में डाटा हो, लेकिन डाटा था। डाटे की ट्रांसमिशन जो है, डाटे की जो सेविंग है, डाटे की जो इंटरप्रिटेशन है, वो चेंज हुई है। वो कैसे हुई है उसको हम स्टेप बाय स्टेप देखते हैं और वहां से हम देखते हैं कि वहां पे Data Science का रोल कैसे आ रहा है, ठीक है। आप लोगों को पता है कि जो बहरी कजाक हैं, आज से 500 साल पहले, 10,000 साल पहले उनके पास बहरी जहाजों के नक्शे हुआ करते थे। अमेरिका का जो नक्शा है वो आज से 600-700 साल पहले मौजूद था पूरे का पूरा, जब कोलंबस ने उसको दरियाफ्त किया या उससे पहले भी बेसिकली तुर्किश जो है उन्होंने उन्होंने उसका नक्शा जो है वो पहले का बना के रखा हुआ था, या जब जंगें होती थी तब भी नक्शे बनते थे। इसका मतलब है कार्टोग्राफी जो है, नक्शे बनाने का फन है, वो भी पहले के पहले मौजूद था। टाइम का जो कॉन्सेप्ट है वो भी मौजूद था। तो ये सारी की सारी चीजें जो हम आज देख रहे हैं, ये डाटा पहले का पहले मौजूद था, हमारी सिर्फ और सिर्फ रिप्रेजेंटेशन बदली है, उसकी इंटरप्रिटेशन बदली है। उस वक्त इंटरप्रिटेशन और तरह होती थी, आजकल इंटरप्रिटेशन और हो रही है। तो आप इस पूरे प्रोसेस को अगर देखें तो हमने सिर्फ फैंसी नेम दिए हैं Data Science के या डाटा एनालिसिस के फैंसी नेम दिए, क्योंकि अब हमारे पास डिजिटल पावर आ गई है, हम वेरी इजीली जो है वो डाटे को प्रोसेस कर सकते हैं। पहले ऐसे नहीं था होता, पहले आपको लॉन्ग लॉन्ग आर्काइव्स के अंदर जाके डाटा को ढूंढना पड़ता था, फिर देखना पड़ता था, डाटा को इकट्ठा करना पड़ता था। अब आप एक बटन क्लिक करते हैं तो आपके पास डाटा आ जाता है। तो डाटा इज एवरीथिंग जो आपको नजर आ रहा है, आपका चलना फिरना, आपका एक जगह से दूसरी जगह जाना, ये भी डाटा है, ठीक है। तो अब हम थोड़ा सा देखते हैं कि डाटा को स्टोर कैसे करते थे पहले। पहले तो लोग स्टोर करते थे इसको केव टाइम्स के अंदर था, तो दीवारों पे पेंटिंग वगैरह बना देते थे।
लेदर की स्किन के ऊपर भी आप लोगों ने सुना होगा कि वहां पे उसके ऊपर भी चीजें लिखी जाती थी, ठीक है। जहां पे खाल जो होती है, खजूर की खाल के ऊपर कुरान मजीद लिखा जाता रहा है, ये आप लोगों को पता है इस चीज का सारा। एटलीस्ट जो मुस्लिम्स हैं जिन्होंने इस्लामिक हिस्ट्री पढ़ी है या उनको पढ़ाई गई है उसके अंदर उनको पता है, पेपर पे लिखी जाती है। अच्छा, फिर हम जो है ना रिकॉर्डिंग कर लेते हैं, ड्राइव्स के ऊपर डाटा आ जाता है हमारे पास, या जैसे आपने कैसेट प्लेयर्स देखे होंगे जो आप में से थोड़े से ओल्ड हैं, उन्होंने जो है वो जो कैसेट प्लेयर्स हैं उनको रन भी किया होगा, उनके लिए जो डाटा है वो किसी और फॉर्मेट में आता है। जो जो फिल्में होती थी वो भी, उनकी भी मैग्नेटिक कैसेट जो होती थी वो मार्केट के अंदर मिलती थी। लेकिन आजकल के दौर में हम डाटा को उस तरह हैंडल नहीं करते। आजकल में हम जो डाटा को हैंडल करते हैं वो डाटा बेसिस की फॉर्मेट में डाटा को हैंडल करते हैं, फाइल्स की फॉर्मेट में डाटा को हैंडल करते हैं। तो ज्यादातर जो आजकल डाटा आपके साथ पास आ रहा है वो आ रहा है डाटा बेसिस जो है वो डिजिटल फॉर्मेट के अंदर आ रहा है। उसमें अब आपके पास वो फ्लॉपी ड्राइव्स के अंदर है, सीडी ड्राइव्स के अंदर है, हार्ड डिस्क के अंदर है, क्लाउड के अंदर है, कहीं पे भी है। ये सारी चीजें इतनी ज्यादा मैनी नहीं रखती। मैनी चीज ये रखती है कि आपका जो डाटा है वो डिजिटल फॉर्मेट के अंदर है। अच्छा, जब हम ये डाटे को देख रहे हैं, डाटे को पूरे के पूरे प्रोसेस को समझ रहे हैं और उसके साथ हम डाटा का देख रहे हैं कि डाटा को स्टोर कैसे कर रहे थे। हिस्टोरिकल मैन जो केव मैन था उसने डाटा को और तरह स्टोर किया, वो डाटा प्रिजर्व है। आज से दस हजार साल बाद आज भी हमें वो डाटा नजर आ रहा है, ठीक है। तो डाटा को प्रिजर्वेशन करने का स्टाइल तो चेंज हो गया। हम इंसानों ने देखा कि हम डिजिटल में जाएंगे तो हमारे पास रिट्रीवल का जो पावर है वो बढ़ जाएगी। अच्छा, जब ये काम हो रहा है तो इसका मतलब है कि डाटे के कुछ ना कुछ तो करेक्टरिस्टिक्स होंगी, उसके साथ कुछ ना कुछ डायमेंशंस जो है वो एसोसिएट होती हैं। जैसे कि हमारे पास डाटा के साथ एक डायमेंशन होती है स्पेशल डाटा हम उसको बोलते हैं, या पोजीशन डाटा भी आप इसको बोल सकते हैं। जैसे आपने ये देखा होगा कि जी मैं, आप गूगल मैप्स यूज करते हैं तो आपकी एक पोजीशन होती है, वो पोजीशन है आपका डाटा जो है उसके साथ एक पोजीशन एसोसिएट होगी। या आप मार्केटिंग कैंपेन चला रही हैं और आप कह रही हैं कि नहीं मैंने सिर्फ और सिर्फ लाहौर में राजा, लाहौर में मॉडल टाउन में और पिंडी में मैं सिर्फ राजा बाजार में मैंने कैंपेन अपनी चलानी है, तो इसका मतलब है जो आपका डाटा है, जो आप जिस डाटा की बेस पे डिसीजन कर रही हैं उसके अंदर कोई पोजीशन का एलिमेंट जो है वो इन्वॉल्व हो गया है, ठीक है। तो वो जो पोजीशन का एलिमेंट है वो राजा बाजार है या आपके पास मॉडल टाउन का एरिया आ गया है, that's called the special dimension of your data, ठीक है। मैं मार्केटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको इसके एग्जांपल दे रहा हूं। अगर आप रोजाना के हिसाब से उसको डाटा की कैंपेन्स को चला रही हैं तो इसका मतलब यह है कि आपका जो डाटा है उसके अंदर कोई टेम्पोरल वेरिएशंस भी आ रही हैं। आज का डाटा, सुबह का डाटा, परसों का डाटा, इस तरह करके आपके पास जो है वो मल्टीपल किस्म का जो है टाइम फ्रेम के अंदर भी डाटा के अंदर वेरिएशन आती है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूं कि run this campaign at seven A M in the morning, तो जब टाइम की बात आएगी तो टाइम का भी एक एस्पेक्ट आ जाएगा, उसके अंदर आपकी कोई लेंथ भी हो सकती है, कोई टेम्परेचर वगैरह भी आ सकता है, वेट भी आप सक, आप किसी करेक्टरिस्टिक्स का उसके अंदर डाल सकते हैं। जैसे आप फर्ज करें आपकी कोई प्रोडक्ट है जो आप सेल करना चाह रही हैं तो उसकी कोई ना कोई लेंथ होगी, कोई वेट होगा, या अगर वो टेम्परेचर को मेजर कर सकता है या टेम्परेचर सेंसिटिव है तो उसकी कोई ना कोई टेम्परेचर की जो करेक्टरिस्टिक्स होंगी, कोई डायमेंशन होगी, तो ये भी आपकी वो उस प्रोडक्ट का जो डाटा है उसके साथ ये अटैच होती है, ठीक है। तो ये एक ओवरव्यू है इसका डायमेंशंस का, डाटा की जो डायमेंशंस है, ठीक है। इसके ऊपर हम एक छोटी सी एग्जांपल ले लेते हैं। फर्ज करें मैं यहाँ पे इसको ओपन करता हूँ, ये मैंने लिंक जो है उसके अंदर डाला हुआ है। चले हमको ये नहीं देना चाहता तो ना दे, हम गूगल ट्रेंड्स पे जाते हैं और यहाँ पे मैं इसको कहता हूँ, अच्छा ये मैंने इसमें सॉरी मैं इसको डी ई इंग्लिश में कन्वर्ट कर लूँ और मैं इसको यूएस कर लेता हूँ अभी। अच्छा फ़र्ज़ करें हम इसके गूगल के ट्रेंड्स को देखते हैं। जब आप ट्रेंड्स को देखते हैं तो आपको पता चलता है कि आपके पास जो डाटा है वो डेज, मंथ, ईयर्स और इस फॉर्मेट के अंदर आ रहा है। तो इसका मतलब है एक जो है वो टाइम का कंपोनेंट आपके डाटा के अंदर आ रहा है। ये वही बात है जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले की, जब आप कोई कंपेन रन कर रही हैं तो आप कहती हैं कि मैंने ये कंपेन हर रोज सुबह सात बजे चलानी है या पांच बजे चलानी है। या जैसे आप फाइवर पे काम करते हैं तो फाइवर में आपको पता होता है आपका कोई ना कोई रिस्पॉन्स टाइम है, तो वो जो टाइम का कंपोनेंट है बेसिकली ये भी आपके डाटा के साथ, आपकी प्रोफाइल के साथ एसोसिएट हो गया कि ये बंदा एक घंटे के अंदर अंदर या पंद्रह मिनट के अंदर रिस्पॉन्स करता है, तो टाइम का कंपोनेंट आपको वहां पे मिलेगा। इसके अलावा आपको पोजीशन का जो कंपोनेंट है वो भी मिलता है। मैं यहाँ से आपको थोड़ा सा यूएसए की बजाय इसको अगर मैं ग्लोबल कर लूँ, वर्ल्ड वाइड कर देता हूँ, सॉरी। अगर फर्ज करें हम Data Science का जो टर्म है उसको वर्ल्ड वाइड में देखते हैं तो हमें पता चलता है कि इंडिया, इथोपिया, नाइजीरिया या ये जो आपको मैप नजर आ रहा है, इसका मतलब है कि किसी डाटा के साथ कोई ना कोई पोजीशन भी है, वो भी अटैच हो गई है, ठीक है। तो मतलब Data Science की growth over the period of time कैसे हुई है इस कीवर्ड की, और साथ में आपको पता चल रहा है कि नहीं ये पाकिस्तान में भी हो रही है, चाइना में भी हो रही है, इंडिया में भी हो रही है, तो पोजीशन का कंपोनेंट भी आ गया, टाइम का कंपोनेंट भी आ गया, पोजीशन का कंपोनेंट भी आ गया। इसके अलावा आपके जो जितने और कंपोनेंट्स हैं, फर्ज करें आप इंडिया की बात कर रहे हैं तो इंडिया के साथ आप जो है उसकी पॉपुलेशन का कंपोनेंट भी ऐड कर सकते हैं, कोई नंबर की चीज और आ जाएगी डाटा के साथ। तो डाटा इस तरह आपका मल्टी डायमेंशनल होता है। ये सारी सिर्फ सादा डाटा नहीं है कि जी ये मेरा डाटा है। आपके डाटा की जो डायमेंशंस हैं, जब आप एनालिसिस कर रहे हैं या उसको समझने की कोशिश कर रहे हैं, जब आपके पास डाटा आता है तो सबसे पहले आपने डाटा को समझना है कि ये बात की क्या के जा रही है और मैंने इसके अंदर से एक्सट्रैक्ट क्या करना है, ठीक है। तो वो जब आप वो तब तक आप नहीं करेंगे जब तक आपको आपके डाटा की समझ नहीं होगी, उसकी डायमेंशंस की समझ नहीं होगी। और नॉर्मली जो डाटा आपके पास आता है उसके अंदर जितना भी आपका डाटा है उसको एनालाइज करेंगे तो आपकी डायमेंशंस ऑटोमेटिकली उसके अंदर से निकलेंगी, और यही आपकी क्रिएटिविटी है।
ठीक है। तो इस तरह करके आप डाटा को जो है वो आ, हम आ, देखते हैं, टाइम कंपोनेंट पे भी देखते हैं, उसके स्पेशल कंपोनेंट जो पोजीशन का कंपोनेंट है, लोकेशन का कंपोनेंट है, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखते हैं। जैसे फर्ज करें आप मनी लॉन्ड्रिंग का अगर कोई केस आ जाता है आपके पास, आप फोरेंसिक की लेबोरेटरी के अंदर काम कर रही हैं और मनी लॉन्ड्रिंग का केस आ गया या कोई कत्ल का केस आ गया, जब आप उस तरह का डाटा पे बात करें, ये Digital Marketing के डाटे तो नहीं है, लेकिन मैं एग्जाम्पल के तौर पर आपको बता देता हूँ क्योंकि मेरे पास ऐसे क्लाइंट हैं जो इस तरह का डाटा काम करते हैं, तो उसमें हम क्या करते हैं, फिर हम उसमें पोजीशन का डाटा ले लेते हैं। मनी लॉन्ड्रिंग अगर पाकिस्तान से चाइना पैसा गया है या लंदन में पैसा गया है, पाकिस्तान से लंदन गया है, तो अगर आपने उसकी ट्रेल्स निकालनी है तो वो जो डाटे की पूरी ट्रेल होगी आपको हर जगह पे पोजीशन का कंपोनेंट और टाइम का कंपोनेंट देना पड़ेगा कि जी फलां दौरे हुकूमत में फलां बंदे ने इतने बजे इतने पैसे पाकिस्तान से बरतानिया मुंतकिल किए, और वो जब तक आपके पास डाटा नहीं होगा और उस डाटे के अंदर ये डायमेंशंस नहीं होगी, आप इसको वेरीफाई नहीं कर सकते। That's how you verify a money laundering case. या अगर किसी जगह पे कोई मर्डर हुआ तो उसके मर्डर का डाटा आएगा तो उसका भी हम ऐसे एनालिसिस करेंगे। आप इसको थोड़ा सा इसके साथ प्ले कर सकते हैं, डाटा को आप देखें। अच्छा, डाटे के अंदर और, और क्वेश्चन अगर कोई हुआ तो आप मेरे से पूछ लें, लेकिन मेरे ख्याल में मैं इसको बहुत मिनिमम लेवल के ऊपर लेके जाके आपको चीजें जो है वो स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन कर रहा हूँ, तो इस वजह से कोई क्वेश्चन रह, जो है कंफ्यूजन रह नहीं जानी चाहिए इसके बाद। अच्छा, एक और चीज होती है आपको डाटा की इनकोडिंग और डिकोडिंग के बारे में। जो हमारे पास डाटा होता है उस डाटा के बारे में अगर तो आपको कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, आपको डाटा मिल गया है, आपको ये नहीं पता उसका फॉर्मेट क्या है, उसके अंदर जो चीजें लिखी हुई हैं वो क्या हैं, तो आप उसको इंटरप्रेट कैसे करेंगे? इसका मतलब यह कि आपके एनालिसिस, आपकी डाटा इंजीनियरिंग, आपकी डाटा की हैंडलिंग, हार्वेस्टिंग, आप कुछ भी कर रहे हैं, this has no value at all as long as the data is not properly encoded. अच्छा, एनकोडिंग होती क्या है? आपको मैंने यहाँ पे ना ये बड़ा अच्छा खूबसूरत सा इमेज है, इसका आर्कियोलॉजिस्ट की वेबसाइट से मैंने लिया है, यहां से जाके आप इसको देख भी सकते हैं। ये जो है इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है वहां से इन्होंने ये निकाला है। ये उनका जो है वो जो स्क्रिप्ट है ये वो लिखा हुआ है, ये टेक्स्ट लिखा हुआ है। बेसिकली ये भी एक इमेज की फॉर्मेट में डाटा है, लेकिन ये एक्चुअली उस दौर का टेक्स्ट है। तो उसको यहाँ यहाँ पे देखें, आपको उन्होंने डिकोड करने की उन्होंने कोशिश की है, उनको उसने नंबर दिए हुए हैं, ये आपको एग्जैक्टली इनके साथ ये मैच करते नजर आ रहे हैं। अब कोई एक बंदा ये जितनी इंफॉर्मेशन खुदाई के दरमियान से निकली थी ये डाटा था, किसी बंदे ने उस डाटे को, उस इमेजेस को लिया और डिकोड किया ताकि हम उसको इंग्लिश में समझ सकें, उससे कोई इंटरप्रिटेशन कर सकें, कोई स्टोरी टेलिंग कर सकें। तो ये जो पूरा प्रोसेस होता है ना उसकी एनकोडिंग करने का और ह्यूमन रीडेबल बनाने का, स्टोरी बनाने का, ये प्रोसेस है, हम इसको कहते हैं एनकोडिंग करना। या मैं आज का
फैसल भाई मैं इंटरप्ट कर रही हूँ आपको, वो चार मिनट रह गए हैं कॉल एंड होने में ना, तो मैं नया लिंक शेयर कर देती हूँ आप लोगों को।
अच्छा मैं आप शेयर कर दीजिएगा, ईमेल कर देंगे मुझे?
जी मैं ईमेल कर देती हूँ।
अच्छा अच्छा, तो मैं क्विकली इसको जो है ना थोड़ा सा वाइंड अप करता हूँ कि अब आपके पास इनकोडिंग आ रही थी डाटा की और आपकी उस किसी बंदे ने उसकी डिकोडिंग की।
ठीक है।
अब कोई बंदा इंग्लिश का डाटा लेता है जो इंग्लिश में लिखा हुआ है और इसको डिकोड करता है या उसको इनकोड कर देता है इंडस वैली सिविलाइजेशन के स्क्रिप्ट के अंदर, तो इसका मतलब यह है कि जो आज से 5000 साल पहले दुनिया पे बंदे रह रहे थे वो हमारी आज की बात को समझ सकते हैं, हमारा डाटा रीड कर सकते हैं। तो ये जो इनकोडिंग और डिकोडिंग होती है, ये कोई ना कोई बंदा काम कर रहा होता है, ये इनकोडिंग और डिकोडिंग का एक्सपर्ट होता है। आज के दौर में ये सॉफ्टवेयर होते हैं जो ये काम कर रहे हैं, लेकिन सॉफ्टवेयर भी की भी हमें ट्रेनिंग करनी पड़ती है। पुराने बंदे जिन्होंने ये काम किया, जैसे मैं हमेशा इंडस वैली सिविलाइजेशन में जब भी नाम आता है तो पाकिस्तानी प्रोफेसर हैं अहमद हसन दानी साहब, उनका ये काम था जिन्होंने ये पूरी की पूरी डिकोडिंग की है, तो उसकी वजह से वो मशहूर है। तो इसी तरह जब हम सॉफ्टवेयर के अंदर बात करेंगे, आपको कोई ना कोई डाटा दिया जाएगा, डाटा के साथ उसका इनकोडिंग पैटर्न भी दिया जाएगा। अगर इनकोडिंग पैटर्न नहीं है तो जब आप डाटा को ओपन करेंगे तो आपको अजीब किस्म के करैक्टर नजर आएंगे, डाटा नजर नहीं आएगा। अब वो 16 बिट में इनकोड हुआ हुआ है या 8 बिट के अंदर इनकोड हुआ हुआ है। अगर 8 बिट का डाटा आप 16 में खोलेंगे या 16 का 8 बिट में खोलेंगे तो बात नहीं बनेगी और आपको आपके प्रोग्राम में एरर मिलेंगे और या अनएक्सपेक्टेड जो रिजल्ट्स हैं वो मिलेंगे। तो इस वजह से इनकोडिंग और डिकोडिंग आपकी बहुत ज्यादा जरूरी होती है और ये आपको वैसे नॉर्मली मिलिट्री साइंस में या इधर उधर भी नजर आएगी। और that's how this encoding and decoding works. तो डाटा है, डाटा की स्टोरेज है, डाटा की स्टोरेज के अलावा उसकी ट्रांसमिशन कैसे होती है, उसकी इनकोडिंग और डिकोडिंग कैसे होती है, ये चार कॉन्सेप्ट हैं जो मैंने आपको इस अभी तक बताने की कोशिश की है। इसके ऊपर अगर कोई आपके क्वेश्चंस होंगे तो वो आप नोट कर लें, फिर बाद में आप मेरे से पूछ सकते हैं। हम दूसरे सेशन में चलते हैं। अभी इसको मैं यहाँ पे अभी वाइंड अप करता हूँ क्योंकि ये सेशन हमारा ऑलमोस्ट एंड होने के करीब पहुंच चुका है।